चाहे जनजाती के बच्चों को पढ़ाई जारी रखने के लिए हजारों रुपिये की ग्रांट भी दी गई है आज चाहे बगानों के पास ही सवासों के करीब स्कूल खोले जा चुके हैं अस्पतालों की सुविदाएं विक्सित की जा रही हैं गर्बवती महिलाओं को अपनी और अपने बच्चों की देखरे के लिए हजारों रुपिये उपलब्द कराए जा रहे हैं इसी तरह पक्के घर हो, सवचाले हो, गैस कनेक्शन हो, पानी का कनेक्शन हो, जमीन के पट्टे हो ये काम, डबल इंजिन की सरकार तेजी से कर रही है, इस बार के केंद्रिय बजेट में, एक हजार करोर रुपिये की बहुत बड़ी रासी, सरफ चाए बगान में काम करने वालों की सुख सुमिता के लिए ही रखी गई है ये हमारी प्रात्विक्ता और प्रतिबद्दता को दिखाता है साथियों, टी गार्णंस में काम करने वाले हमारे साथियों की दैनिक मद्दूरी बढ़ाने के लिए भी एंडिये सरकार प्रतिबद्द है मैं इस बात की सराना करता हूँ कि असम सरकार ने बीते दो दिन वर्षों में इसमें बढ़ोत्री की है लेकिन हमारी ये प्रयास अदालत में ले गया अदालत में जाकर के माम लाटक गया इसका लाब उठाकर विपक्षी दल तरह तरह के ब्रह्म फेला रहे हैं तरह तरह के जूठ बोल रहे हैं ये बही लोग है जिनोंने टी गार्णत में काम करने वाले हमारे भाई बहनों पर कभी भी ध्यान नहीं दिया जैसे ये पहले जूठ बोलते थे बैसे ही अब भी जूठ बोल रहे हैं इसलिए असम के लोगों को इन लोगों से सावधान रहने की जरूरत है भाईयों बहनों एक चायवाला एक चायवाला आपके दर्ध को नहीं समझेगा तो कौन समझेगा मैं भी स्वार दिलाता हूँ कि टी गानस में काम करने वाले स्रमिक साथ्यों का जीवन स्तर सुधारने के लिए NDA सरकार का भियान और तेज किया जाएगा